अजंता की गुफाएँ भारत में Maharashtra राज्य के Aurangabad जिले में दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व से लगभग 480 ईस्वी तक की 29 चट्टानों को काटकर बनाई गई बौद्ध गुफा स्मारक हैं। अजंता की गुफाएँ यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल हैं। सार्वभौमिक रूप से बौद्ध धार्मिक कला की उत्कृष्ट कृतियों के रूप में मानी जाने वाली गुफाओं में पेंटिंग और रॉक कट मूर्तियाँ शामिल हैं, जिन्हें प्राचीन भारतीय कला के बेहतरीन जीवित उदाहरणों में से एक माना जाता है। विशेष रूप से अभिव्यंजक पेंटिंग, जो हाव-भाव, मुद्रा और रूप के माध्यम से भावनाओं को प्रस्तुत करती हैं। गुफाओं का निर्माण दो चरणों में किया गया था। पहला ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी के आसपास शुरू हुआ और दूसरा पुराने खातों के अनुसार 400 से 650 ईस्वी के बीच या बाद की विद्वता के अनुसार 460 480 ईस्वी की संक्षिप्त अवधि में बनाया गया था। अजंता गुफाएँ विभिन्न बौद्ध परंपराओं के प्राचीन मठों, विहार और पूजा कक्षों, चैत्य का निर्माण करती हैं, जो 75 मीटर 246 फीट की चट्टान की दीवार में उकेरे गए हैं। गुफाओं में बुद्ध के पिछले जीवन और पुनर्जन्म को चित्रित करने वाली पेंटिंग भी मौजूद है। सचित्र आर्यासुर की जातकमाला की कहानियाँ और बौद्ध देवताओं की चट्टानों को काटकर बनाई गई मूर्तियाँ। पाठ्य अभिलेखों से पता चलता है कि ये गुफाएँ प्राचीन भारत में भिक्षुओं के लिए मानसून विश्राम स्थल के साथ-साथ व्यापारियों और तीर्थयात्रियों के लिए विश्राम स्थल के रूप में काम करती थीं, जबकि भारतीय इतिहास में ज्वलंत रंग और भित्तिचित्र प्रचुर मात्रा में थे। जैसा कि ऐतिहासिक अभिलेखों से पता चलता है, गुफाएँ एक, दो, अजंता के सोलह और सत्रह जीवित प्राचीन भारतीय दीवार चित्रों का सबसे बड़ा संग्रह हैं। अजंता गुफाओं का उल्लेख मध्यकालीन युग के कई चीनी बौद्ध यात्रियों के संस्मरणों में किया गया है। वे जंगल से घिरे हुए थे जब तक कि उन्हें गलती से खोजा नहीं गया और 1819 में एक औपनिवेशिक ब्रिटिश अधिकारी कैप्टन जॉन स्मिथ द्वारा बाघ शिकार पार्टी में पश्चिमी ध्यान में लाया गया। गुफाएँ दक्कन के पठार में वाघुर नदी के यू आकार के कंठ की चट्टानी उत्तरी दीवार में हैं। कंठ के भीतर कई झरने हैं जो नदी के उफान पर होने पर गुफाओं के बाहर से सुनाई देते हैं।